नमस्कार दोस्तों, electrician skills यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे electrician tools के बारे में, विद्युत कार्य के कौन कौन से Tools होते हैं एवं बेसिक जो मीटर वो होते हैं वो कौन कौन से होते हैं, कैसे कैसे यूज़ करते हैं उन्हें, और बेसिक practicals के बारे में जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको मैं दूंगा। तो जब तक अगर आपने हमारे electrician skills यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले ताकि आपको प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों, हमारा जो आज के ये Tools हैं वो है fitter electrical assembly job roles है according to sector skill council. Sector skill council का नाम है iron and steel sector skill council of India और क्यूपी कोड है हमारा I S C I Q one double zero one और जॉब रोल है हमारा fitter electrical assembly N S Q F level three, presented by K Sri Nandan, trainer Learnet skills limited. तो दोस्तों, सबसे पहले आता है steel tape. Steel tape fifteen metre length. इसका उपयोग हम करते हैं दूरी को मापने के लिए, लंबाई को मापने के लिए। इससे जो दूरी मापी जाती है वो एम एम में, इंचेस में और सेंटीमीटर में, फिट में और मीटर में, इसमें इससे दूरी को मापा जाता है। इसका मुख्य काम दूरी मापना ही है। अब अगला आता है दोस्तों कॉम्बिनेशन प्लायर इंसुलेटेड। ये अलग अलग साइज़ में मिलता है। इलेक्ट्रीशियन का सबसे आवश्यक औजार यही होता है दोस्तों। इसका उपयोग केबल को काटने, पकड़ने एवं मरोड़ने के लिए करते हैं, इसलिए इसको कॉम्बिनेशन बोलते हैं, क्योंकि ये एक से अधिक कार्य कर सकता है, काटने का, पकड़ने का और मरोड़ने का। ध्यान रहे दोस्तों, कोई भी इंसुलेटेड प्लायर यूज़ करने से पहले उसके हैंडल्स को चेक कर लेना चाहिए, कहीं कटा पटा तो नहीं है। नेक्स्ट आता है कटिंग, साइड कटिंग प्लायर। इसका उपयोग केवल काटने के लिए किया जाता है। इसको साइड कटर इसलिए बोला जाता है कि इसकी जो ब्लेड्स होती है वो साइड में होती है, इसलिए इसको साइड कटर प्लायर बोला जाता है। इसको भी काटने से, कोई वायर पे वर्क करने से पहले इसके हैंडल जो होते हैं इंसुलेटेड, उनको चेक कर लेना चाहिए कि वो इंसुलेटेड है या नहीं है। अगला आता है दोस्तों स्क्रू ड्राइवर। स्क्रू ड्राइवर इसका उपयोग कोई भी पेच को खोलने, कसने के लिए किया जाता है। ये अलग अलग टाइप के होते हैं। ये जो स्क्रू ड्राइवर है वो फ्लैट स्क्रू ड्राइवर है, मतलब माइनस वाला। माइनस वाला और प्लस वाला क्या होता है, इसके जो आगे की नॉब होती है उसकी साइज़ अलग अलग होती है प्लस और माइनस के हिसाब से। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। एक आता है नेक्स्ट अगला electrician connector screw driver insulated handle. तो इसका भी उपयोग पेच को खोलने कसने के लिए किया जाता है, लेकिन इसके आगे की तरफ इंसुलेटेड की एक कोटिंग चढ़ी हुई होती है। अभी आप देखेंगे इसके ऊपर पीले कलर की एक कोटिंग चढ़ी हुई है। इलेक्ट्रीशियन इसी प्रकार के स्क्रू ड्राइवर का इस्तेमाल करते हैं लाइव सप्लाई पर वर्क करने से पहले।
आगे आता है दोस्तों electrician screw driver thin stem insulated ढाई सौ एम एम। इसका उपयोग भी पेच को खोलने व कसने के लिए किया जाता है। ये जो स्क्रू ड्राइवर्स होते हैं वो अलग अलग साइज़ में मिलते हैं दोस्तों। ढाई सौ एम एम का है, कोई दो सौ एम एम का है, डेढ़ सौ एम एम का है। ये अलग अलग साइज़ के हिसाब से मार्केट में अपन को मिल जाएंगे, ज़रूरत के हिसाब से हम इसे परचेज़ कर सकते हैं। आगे आता है दोस्तों सेंटर पंच। इसका उपयोग, इसकी जो साइज है वो है एक सौ पचास M M into nine M M. इसका उपयोग के मार्किंग टूल्स के लिए किया जाता है। मार्किंग टूल्स मतलब कोई भी ड्रिल करने से पहले कोई भी होल को हमें गाइड होल जिसको बोलते हैं उसको बनाने से पहले सेंटर पंच का इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। नेक्स्ट आता है दोस्तों नाइन डबल ब्लेडेड नाइफ, यानी चाकू होता है। ये इलेक्ट्रीशियन का चाकू होता है जिसका उपयोग हम केवल काटने के लिए करते हैं। केवल इसका जो उपयोग है ओनली सिर्फ काटने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इलेक्ट्रीशियन के जो नाइफ होता है, चाकू होता है, वो अलग प्रकार का होता है, स्लाइड प्रकार का होता है। स्लाइड स्लाइड्स होता है आगे पीछे करने वाला। नेक्स्ट आता है दोस्तों नियॉन टेस्टर। इसका उपयोग हम कोई भी लाइव सप्लाई की जांच करने के लिए करते हैं। और इसका नाम नियॉन क्यों है? क्योंकि इसके अंदर एक नियॉन लैंप लगा होता है जिसका नाम होता है लैंप का नियॉन, इसलिए इसको नियॉन टेस्टर बोला जाता है। नेक्स्ट आता है स्टील रूल, मतलब steel rule means steel scales तीन सौ एम एम। इसका उपयोग लंबाई को मापने के लिए किया जाता है। ये ज़्यादातर हम इसका उपयोग हम मेजरमेंट के लिए एम एम मिलीमीटर मेजरमेंट के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। ये अलग अलग साइज़ में मार्केट में हमें उपलब्ध रहता है, पंद्रह इंच, तीस इंच, जितना भी हमें आवश्यक हो उसके हिसाब से। नेक्स्ट है दोस्तों hammer cross pin with handle. अभी आप देख रहे हो इसके आगे के जो फेस होते हैं, एक फेस होता है गोल और एक होता है चपटा, इसलिए इसको क्रॉस पिन हैमर बोला जाता है। एवं इसका उपयोग भी केवल चोट देने के लिए किया जाता है। अगला आता है दोस्तों hammer ball pin hammer. Ball pin hammer इसे क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसके आगे के एक तो फेस जो ऊपर वाला अभी आप देख रहे हो गेंद की तरह बिल्कुल गोल होता है, इसलिए इसको बॉल पिन हैमर बोला जाता है। बॉल यानी गेंद, गेंद की तरह होता है गोल, इसलिए इसको बॉल पिन हैमर बोला जाता है। एवं इसका उपयोग भी केवल चोट देने के लिए ही किया जाता है। अगला आता है दोस्तों स्क्राइबर।
Coral centre position. ये जो है दोस्तों ये मार्किंग टूल्स है, इनका उपयोग मार्किंग के लिए किया जाता है। कहीं पे भी हमें कोई भी मार्किंग करनी है उसके लिए हम इसके इसके इस्तेमाल करते हैं। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर ले ताकि आपको प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। नेक्स्ट आता है दोस्तों पिंसर। इसका उपयोग किसी भी ऑब्जेक्ट को खींचने के लिए किया जाता है एवं आगे से ये बिल्कुल नोक इसकी जो होती है वो बिल्कुल पतली होती है, जिससे क्या ऑब्जेक्ट को पकड़ पकड़ा जा सके। अभी आप देख रहे होंगे इसमें एक जो आगे का जो फेस होता है वो गोल होता है। जैसे अभी आप देख रहे हो ये गोल होता है, इसलिए इसको इस्तेमाल ऑब्जेक्ट को खींचने के लिए किया जाता है। ये है सी क्लैंप, इसको जी क्लैंप भी बोलते हैं। इसका उपयोग किसी जॉब को पकड़ के पकड़ के सेट करने के लिए किया जाता है। जैसे कि कोई प्लाई बोर्ड है, उसके ऊपर प्लाई लगाई है तो उसको सेट करने के लिए जब तक वो सेट नहीं हो तब तक हम उसके ऊपर इस क्लैंप को फिक्स रखते हैं। नेक्स्ट है स्पैनर, एडजस्टेबल स्पैनर। एक सौ पचास एम एम तीन सौ एम एम के साइज़ में ये मार्केट में उपलब्ध है और भी छोटी बड़ी साइज़ में आपको मिल जाएगा। इसका उपयोग नट बोल्ट को खोलने एवं कसने के लिए किया जाता है, लेकिन इसके जो आगे का जो है जबड़ा है वो एडजस्ट हो सकता है अपने हिसाब से। हम इसको छोटा भी कर सकते हैं और बड़े साइज़ का भी कर सकते हैं, इसलिए इसको एडजस्टेबल स्पैनर बोलते हैं। नेक्स्ट है चीज़ल, कोल्ड चीज़ल। इसका उपयोग किसी भी धातु धातु को, मेटल को काटने के लिए, दीवार में झिरी बनाने के लिए, उनके लिए इसका उपयोग किया जाता है। ये कटिंग टूल्स के अंदर आते हैं और ये दो तरह की होती है, फर्मर चीज़ल और कोल्ड चीज़ल। एवं मोटर की वाइंडिंग्स के तार को काटने के लिए भी इस चीज़ल का इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले। नेक्स्ट है चीज़ल, फर्मर चीज़ल। अभी आप सामने देख रहे हो ये फर्मर चीज़ल है। इसका उपयोग भी काटने के लिए किया जाता है। ये भी अलग अलग साइज़ में होती है, छः एम एम से लेके पच्चीस एम एम या देखेंगे अभी आप इसके जो आगे की जो इसका जो जो होता है उसकी साइज़ के अनुसार ये अलग अलग मार्केट में उपलब्ध होते हैं। नेक्स्ट है हैंड ड्रिल मशीन। इसका उपयोग ड्रिल करने के लिए किया जाता है। यह ड्रिल दीवार में या कोई भी लकड़ी है उसके अंदर छेद करने के लिए किया जाता है। ये विदाउट पावर चलती है, बिना लाइट के ही इसे हम इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका जो एक ये हैंडल है रेड कलर के ऊपर, इसको हाथ से घुमाया जाता है और एक को छाती के ऊपर रखा जाता है। नेक्स्ट है पोर्टेबल इलेक्ट्रिकल ड्रिल मशीन, छः एम एम की कैपेसिटी के साथ। इसकी जो कैपेसिटी है छः एम एम की, ये आगे की जो इसका जो जो है आगे का मुंह है, इसके अंदर जो बिट लगती है वो छः एम एम तक का ये छेद निकाल सकती है। और हमारी बिट अगर ज़्यादा एम एम की है तो उसे हैमर ड्रिल मशीन के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है और इसमें भी लगा के अगर सेट हो रही है तो इसमें भी कर सकते हैं। नेक्स्ट है पिलर इलेक्ट्रिक ड्रिल मशीन। इस मशीन का उपयोग किसी भी ऑब्जेक्ट में छेद करने के लिए, ड्रिल करने के लिए उपयोग किया जाता है एवं इसके अंदर जो जॉब रहता है वो स्थिर रहता है। देखेंगे आप इसमें जॉब रखने के लिए एक समतल जगह है, तो इस पर जो जॉब होता है हमारा वो बिल्कुल फिक्स हो जाता है, स्थिर रहता है, वो हिलता हिलता नहीं है, प्रॉपर छेद निकल पाता है। नेक्स्ट है एलन की। एलन की का उपयोग भी नट बोल्ट को खोलने के लिए किया जाता है, लेकिन जो नट होते हैं वो अंदर की तरफ से हेक्सागोनल होते हैं। जैसे अभी आप देख रहे हो ये एलन की, तो उनके अंदर जाके ये सेट होते हैं, इससे सहायता से वो नट बोल्ट खोल सकते हैं एवं कस सकते हैं। नेक्स्ट आता है दोस्तों ग्रीस गन। ग्रीस गन का इस्तेमाल हम ग्रीस के लिए करते हैं। ग्रीस मतलब ग्रीस देने के लिए, Tools में या कोई भी मशीन्स में ग्रीसिंग करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। ज़्यादातर अभी आप देखेंगे हैवी जो मशीन्स होती है, ट्रक होते हैं या कुछ और मोटर होती है, उनके अंदर ग्रीस दिया जाता है, तो इस मशीन की सहायता से ग्रीस दिया जाता है। नेक्स्ट है माइक्रोमीटर। इस माइक्रोमीटर का उपयोग कहाँ करते हैं दोस्तों? दोस्तों अभी आपने देखा होगा तार की जो मोटाई है, बिल्कुल छोटे छोटे भी तार आते हैं, बिल्कुल बारीक बारीक भी, जो हम उसकी मोटाई को जो है और अन्य उपकरण से नहीं माप सकते, केवल उसको मेजरिंग जो हम कर सकते हैं तो वो किससे कर सकते हैं, माइक्रोमीटर से। तो सबसे छोटी सी छोटी मोटाई को मापने के लिए माइक्रोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट है मोटराइज बेंच ग्राइंडर। इस ग्राइंडर का उपयोग किसी भी जॉब की सतह को फिनिशिंग करने के लिए एवं किसी भी जॉब पर धार देने के लिए इस मोटराइज बेंच ग्राइंडर का इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों ऐसे जो बेंच ग्राइंडर है ये विद्युत से चलते हैं, लाइट से चलने वाले उपकरण हैं। नेक्स्ट है राउल प्लग टूल्स एवं बिट। इसका उपयोग छेद के अंदर पेच को रोक के रखने के लिए किया जाता है। अभी आप देखेंगे ये प्लास्टिक एवं लकड़ी की बनी होती है, जो क्या करते हैं हम कोई भी ड्रिल मशीन से छेद करते हैं, उस छेद करने के बाद में उस छेद के अंदर जो बाहर की जो जगह खाली रह जाती है उसके अंदर ये डाले जाते हैं रोल प्लग, जिससे हम जो भी पेच कसेंगे उसके अंदर तो वो क्या करता है कि ये रोल प्लग जो है वो अंदर से बिल्कुल ये इस पे जो डाट लगी हुई है ये पकड़ के रख लेती है पेच को, बाहर नहीं आने देती है एवं ये मजबूत बनाती है हमारे होल को। नेक्स्ट है थर्मोमीटर।
जीरो से सौ डिग्री सेंटीग्रेड। इसका उपयोग तापमान को मापने के लिए किया जाता है। एवं थर्मोमीटर का उपयोग तो अभी आप सभी जानते हैं लोग बाग कि थर्मोमीटर मतलब तापमापी, तापमापी मतलब तापमान को मापने वाला। कहीं पे भी हमारे तापमान को मेज़र करना है तो उसके लिए हम थर्मोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। नेक्स्ट आता है क्रिम्पिंग टूल। क्रिम्पिंग टूल क्या है दोस्तों? ये केबल के ऊपर लग लगाने के लिए। लग क्या होते हैं इसके वीडियोस मैंने ऑलरेडी चैनल पे अपलोड कर दिया है। उस केबल के आगे लग्स को लगाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है एवं इससे लग लगाने के बाद में वो टाइट कर दिया जाता है। इसको प्रेस करने से लग टाइट हो जाता है केबल के ऊपर, जो क्या है ये आपस में जुड़ जाते हैं, निकलते नहीं हैं। नेक्स्ट है वायर स्ट्रिपर। वायर स्ट्रिपर बीस सेंटीमीटर। इसका उपयोग तार के ऊपर लगे हुए इंसुलेशन को हटाने के लिए किया जाता है। अभी आप देखेंगे कोई भी हम केबल मार्केट से परचेज करके लाते हैं तो उसके ऊपर एक इंसुलेशन होता है और उसके अंदर तार होते हैं, तो उसके ऊपर का छीलने के लिए, इंसुलेशन हटाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट है कोल्ड चीजल बारह एम एम। दोस्तों इसका उपयोग लोहे को काटने के लिए एवं तारों को काटने के लिए किया जाता है। एवं इसके जो एम एम है ये बारह एम एम दिया हुआ है, ये इसकी जो आगे की साइज़ है इसके हिसाब से ये अलग अलग साइज़ में होती है। ये पच्चीस एम एम, बारह एम एम, छः एम एम, तो ये अलग अलग साइज़ में होती है। हमें ज़रूरत के अनुसार इसे परचेस करते हैं। नेक्स्ट है hammer extractor type zero point चालीस के जी, चार सौ ग्राम का ये हैमर है और इसका उपयोग किसी भी चो कील पर चोट देने के लिए एवं उसे वापस निकालने के लिए इस प्रकार के हैमर का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों एक्सा फ्रेम एडजस्टेबल। ये एडजस्टेबल फ्रेम्स हैं या लकड़ी इत्यादि काटने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। अभी आप देखेंगे कोई भी लोहा है, कोई भी जॉब है, उसको काटने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है ताकि जो हमारा जॉब है वो आसानी से और स्मूथ कट सके। ये मार्केट में अलग अलग साइज़ में है अवेलेबल। नेक्स्ट है ट्राई स्क्वायर एक सौ पचास एम एम ब्लेड। अभी आप देखेंगे इसका जो एम एम है वो एक सौ पचास एम एम का है और इससे बड़े भी आते हैं। इसका उपयोग कॉर्नर की जांच करने के लिए किया जाता है कि हमारा जो कॉर्नर हमने बनाया है किसी भी ऑब्जेक्ट का वो नब्बे डिग्री पे है या नहीं है, तो ये नब्बे डिग्री के कोण की जांच करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है।
दोस्तों इसका दूसरा नाम भी है ट्राई स्क्वायर। और नेक्स्ट आता है दोस्तों आउटसाइड एवं इनसाइड डिवाइडर कैलिपर। ये मार्किंग Tools हैं, इनका उपयोग जॉब पर मार्किंग करने के लिए किया जाता है। अभी आप देखेंगे इसमें तीन प्रकार के डिवाइडर हैं। इनर इनर मीन्स ये अंदर की तरफ से डिवाइडर है, अंदर की तरफ से मार्किंग करने वाला है। आउटर मीन्स बाहर की तरफ, और ये जो डिवाइडर है ये सतह पर डिवाइड करने के लिए यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों प्लायर फ्लैट नोज एक सौ पचास एम एम। ये फ्लैट नोज जो प्लायर है इसका इस्तेमाल, इस Tools का उपयोग जहाँ किया जाता है जहाँ पे हमारे हाथ नहीं पहुँचते हैं, या ऐसी जगह जहाँ पे हमें काम करना है वहाँ बारीकी जगह है जहाँ पे हमारे हाथ नहीं पहुँच पाते हैं, वहाँ पे हम फ्लैट प्रकार के राउंड नोज प्लायर यूज़ करते हैं। ये फ्लैट प्रकार के भी हो सकते हैं या ये राउंड नोज प्लायर भी हो सकते हैं। जैसे अभी आप देख रहे हो फ्लैट पहले आया था, अब ये जो नेक्स्ट आया है ये प्लायर राउंड नोज प्लायर है, ये सौ एम एम है। इसकी जो आगे की चोंच होती है वो बिल्कुल पतली होती है, इसी वजह से ये ऐसी जगह पे काम करने आसानी होती है जहाँ पे हमारे हाथ नहीं पहुँच पाते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों ट्वीजर। ट्वीजर ये सौ एम एम की है, ये छोटी साइज़ में और बड़ी साइज़ में भी मिलती है, एवं इसका उपयोग किसी भी छोटे से छोटे पार्ट्स को, कोई भी छोटा सा छोटा इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स जो होता है वो हमारे हाथ से पकड़ने में मुश्किल होती है या पकड़ नहीं पाते हैं, तो वहाँ हम इस ट्वीजर का इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि आपको प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। नेक्स्ट है दोस्तों स्नीप स्ट्रेंथ एंड बैंड एक सौ पचास एम एम। इसका उपयोग चद्दर को काटने के लिए किया जाता है। कोई भी चद्दर है हमारे उसको काटने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके हैंडल के आगे इसका लॉक भी रहता है। इसके लॉक लगाने के बाद में कोई भी काम कर रहे हैं उसके बाद में हम इसे लॉक लगा के रख सकते हैं। नेक्स्ट है D D metric spanner. D का मतलब होता है डबल एंडेड स्पैनर। इसका उपयोग नट बोल्ट को खोलने के लिए किया जाता है। लेकिन दोस्तों ये दो प्रकार के होते हैं, एक तो डी स्पैनर, एक रिंग स्पैनर। ये ज़्यादा फ़र्क इफ़ेक्टिव नहीं रहते जितने रिंग स्पैनर रहते हैं, क्योंकि ये केवल ऑब्जेक्ट को दो प्रकार दोनों भागों से पकड़ पाते हैं और रिंग स्पैनर हेक्सागोनल होते हैं, चारों तरफ से पकड़ लेते हैं। नेक्स्ट है ड्रिल हैंड ब्रेस। इस टूल का उपयोग ड्रिल मशीन के रूप में किया जाता है एवं कहीं पे भी हमें ड्रिल करना है, छोटा से छोटा छेद करना है लकड़ी में, वहाँ पे हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके दो भाग होते हैं, एक तो बीच में से ये पकड़ने वाला ब्लैक और एक पीछे वाला। पीछे वाले को छाती पर रखते हैं और बीच वाले को हाथ से घुमाते रहते हैं। नेक्स्ट है smoother, plane and smoother cutter, एक पचास एम एम। इस कटिंग टूल्स का उपयोग जॉब की सतह को फिनिशिंग करने के लिए किया जाता है। अभी आप देखेंगे इसके बीच में एक ब्लेड लगा होता है जो क्या करता है कि जैसे कोई भी लकड़ी है हमें उस पर फिनिशिंग करनी है, वहाँ पे हम इसका इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट है वायर गेज, वायर इंपीरियल, इसका दूसरा नाम भी है वायर इंपीरियल। इसका उपयोग हम करते हैं दोस्तों तार की मोटाई मापने के लिए कि तार की मोटाई को कैसे मापा जाता है। तो अभी आप इसमें एक खांचे देख रहे होंगे आगे की तरफ, बिल्कुल छोटे छोटे हैं और छोटे से लेके बड़े तक। नेक्स्ट आता है अगला फाइल सेट। दोस्तों ये फाइल्स होती हैं, रेतियाँ होती हैं, ये अलग अलग प्रकार की होती है, फ्लैट फाइल, राउंड फाइल और हाफ राउंड फाइल। इसका उपयोग किसी भी जॉब की सतह को समतल या फिनिशिंग करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, जिससे क्या है कि हमारा जो जॉब है उसकी सतह बिल्कुल चिकनी हो सके या उसकी सतह बिल्कुल प्लेन हो सके, वहाँ इसका इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट है सोल्डरिंग आयरन। ये सोल्डरिंग आयरन मार्केट में अलग अलग वाटेज में मिलते हैं, पच्चीस वाट से लेकर के ये एक सौ पच्चीस वाट तक, चालीस वाट के भी आते हैं, पैंसठ, एक सौ बीस, पच्चीस वाट, तो ये वाटेज के हिसाब से मार्केट में मिलते हैं। तो इसका उपयोग जॉइंट बनाने के लिए या किसी भी तार को जोड़ने के लिए किया जाता है या उस पर सोल्डर करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट है ओम मीटर। ये ओम मीटर दोस्तों दो प्रकार के होते हैं, सीरीज टाइप एवं शंट टाइप। इसका उपयोग प्रतिरोध को मापने के लिए किया जाता है एवं कंटिन्यूटी की भी जांच इससे कर सकते हैं हम। तो दोस्तों इस ओम मीटर का उपयोग हम प्रतिरोध को जा, जांचने के लिए करते हैं। नेक्स्ट है मल्टीमीटर एनालॉग। दोस्तों एनालॉग क्यों है? क्योंकि इसमें एक सुई लगी हुई है। मल्टीमीटर दो प्रकार के होते हैं, एनालॉग एवं डिजिटल। इसका उपयोग हमें प्रतिरोध, निरंतरता, वोल्टेज, ए सी डी सी धारा की जांच कर सकते हैं एवं अपना मान स्केल पर प्रदर्शित करता है। ये जो मीटर है ये अपना मान ये एक स्केल पर प्रदर्शित करता है, इसलिए इसे एनालॉग मल्टीमीटर कहा जाता है। दोस्तों नेक्स्ट आता है दोस्तों डिजिटल मल्टीमीटर। इस इस उपकरण का उपयोग भी वही काम के लिए करते हैं जो हम एनालॉग के लिए करते हैं एवं इसका जो आ, मान है या आउटपुट है वो हमें एक डिस्प्ले के माध्यम से एक अंकों में दिखता है, जो अभी आप देख रहे होंगे ऊपर जीरो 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 आ रहा है, तो ये अपना जो वैल्यू आउटपुट है वो इस डिस्प्ले पर दिखाता है, इसलिए इसको डिजिटल मल्टीमीटर बोला जाता है। ज़्यादातर लोग बाग आजकल इसी मीटर का इस्तेमाल करते हैं क्योंकि ये एक्यूरेट रीडिंग दिखाता है। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। नेक्स्ट है ए सी वोल्टमीटर एम आई।
मूविंग आयरन जीरो से पाँच सौ वोल्टेज का है और ये ए सी टाइप का है। इसका उपयोग हम ए सी वोल्टेज की जांच करने के लिए करते हैं। दोस्तों ध्यान रहे, वी के आगे, वी के जस्ट नीचे, अभी आप देखेंगे वो इस मीटर के अंदर वी के नीचे एक ऐसी तिरछी सी लाइन खींची हुई है, ये घुमावदार, तो इसका मतलब है कि ये ए सी के उपकरण है। डी सी वाले उपकरण होंगे तो उनके ऊपर, उनके जस्ट नीचे स्ट्रेट मतलब सीधी लाइन खींची हुई होगी। नेक्स्ट है एमीटर, ये भी देखेंगे आप ए के नीचे ऐसी लाइन खींची मतलब ए सी एमीटर है। तो ये है moving coil, moving coil type का, और इसकी जो रेंज है वो जीरो से तीस एम्पियर तक है। ये मार्केट में अलग अलग साइज़ में मिलते हैं, जैसे जीरो से पाँच एम्पियर तक, जीरो से पच्चीस एम्पियर तक। इसका उपयोग धारा को जांचने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों एमीटर ही मूविंग आयरन टाइप का। ये जो एमीटर है इसकी रेंज है जीरो से तीन सौ एम्पियर तक, और ये मार्केट में जीरो पॉइंट पाँच जीरो पाँच एम्पियर से लेके जीरो पच्चीस तक, जीरो से पचास तक, जीरो से सौ एम्पियर तक। तो ये अपनी आवश्यकता के अनुसार, अपनी रेंज के अनुसार ये अलग अलग प्रकार के होते हैं। जिस हिसाब से हमारा लोड होता है उसके हिसाब से हमें इसे अलग अलग परचेज करना चाहिए। नेक्स्ट है दोस्तों किलोवाट मीटर। किलोवाट मीटर मतलब वाट मीटर है लेकिन इसके आगे किलो लिखा है, किलो का मतलब है कि हज़ार। तो ये जो इसकी रेंज है ये है जीरो से लेके पाँच तक, मतलब पाँच किलो वाट तक, मतलब पाँच हज़ार वाट तक। तो ये मार्केट में जीरो से लेके एक तक, तीन किलो वाट तक इतने भी मिलते हैं। ये शक्ति को मापने के लिए यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है करंट ट्रांसफार्मर। करंट ट्रांसफार्मर चार सौ पंद्रह वोल्ट पचास हर्ट्ज, C T ratio एक सौ पचास, पाँच ampere, five V voltage ampere. इसका उपयोग हाई हाई टेंशन लाइन में धारा को कम करने में सहायक होता है एवं इसका आउटपुट हमेशा पाँच एम्पियर होता है। दोस्तों ये करंट ट्रांसफार्मर है और कभी भी हम देखेंगे हाई वोल्टेज पे हम डायरेक्ट करंट मेजर नहीं कर सकते। इस उपकरण के लगाने के बाद में ही वहाँ पे हम करंट मेजर कर सकते हैं। नेक्स्ट है पोटेंशियल ट्रांसफार्मर। सेम करंट का जस्ट उल्टा, जहाँ पे हम धारा को माप रहे थे अब यहाँ हम वोल्टेज मापेंगे। तो इस उसका आउटपुट पाँच एम्पियर था और इसका एम्पियर वो सॉरी इसका वोल्टेज आउटपुट जो होता है वो एक सौ दस वोल्ट होता है। उसके हिसाब से फिर हम इसको वोल्टमीटर की सहायता से मेजर कर सकते हैं। नेक्स्ट है कॉन्टैक्टर। तो ये रॉ मटेरियल दोस्तों जो हमें वायरिंग्स में या हैवी उपकरण को चलाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है।
इसका उपयोग कनेक्टर के रूप में किया जाता है। जो को, कोई भी उपकरण है उसे हम इसके थ्रू जोड़ते हैं ताकि हमारा जो उपकरण है वो ओवरलोड से बच सके, ओवर करंट से बच सके। नेक्स्ट है दोस्तों रोटरी स्विच सोलह एम्पियर, ये भी रॉ मटेरियल है। मैंने आपको बताया था पहले कि इस वीडियो में Tools के साथ में और भी चीज़ कवर करेंगे जो हमारे practicals में ज़्यादातर यूज़ आती है, और मेजरिंग उपकरण थे जो हमने कवर कर लिए हैं। इसका उपयोग रोटरी स्विच के रूप में किया जाता है। ये चारों तरफ रोटेट हो सकता है, जैसे अभी आप देखेंगे ऑन ऑफ ऑन ऑफ, तो ये चारों तरफ रोटेट हो सकता है। नेक्स्ट है दोस्तों use motor generator in working condition. अभी आप ये देख रहे हो मोटर और जनरेटर है, और ये जो मोटर है वो squirrel cage induction motor with star delta starter and directly coupled to D C generator. तो दोस्तों ये प्रैक्टिकल है जो हमें करने होते हैं। तो ऐसे ही और practicals हैं, चार पांच हैं जो मैं अभी आपको बताऊंगा कि क्या क्या practicals होते हैं। एक है दूसरा next practical, use D C generator series in working condition shunt and compound type of over hunting practice. तो दोस्तों ये प्रैक्टिकल है जो हमें करने होते हैं इस Fitter Electrical Assembly के Tools के अंदर ही आते हैं ये भी, कि लैब के अंदर ये भी उपकरण होने चाहिए। उसके बाद में आता है दोस्तों नेक्स्ट। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। डीजल जनरेटर सेट, ये डीजल जनरेटर सेट इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसके अंदर डीजल डलता है और ये मैकेनिकल एनर्जी प्रोड्यूस करता है, और मैकेनिकल एनर्जी को अल्टरनेटर क्या करता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। तो इसका उपयोग वोल्टेज उत्पादन में किया जाता है दोस्तों। जैसे अभी आप देखेंगे ब्याह शादियाँ होती हैं, ज़्यादातर इसी का उपयोग हम करते हैं। नेक्स्ट है U D C series motor coupled with mechanical load zero point five to two kilowatt, और इसकी जो वर्किंग होती है वो दो सौ बीस वोल्टेज की होती है। ये भी एक प्रैक्टिकल है। अभी आप इस पर देख रहे होंगे इसके ऊपर एक मैकेनिकली लोड लगा हुआ है। ये जो मशीन है, मोटर है, इसकी शाफ्ट के ऊपर ये मैकेनिकली लोड लगा हुआ है। नेक्स्ट है डीसी शंट मोटर दो से दो पॉइंट पाँच किलोवाट दो सौ पचास वोल्टेज। तो ये मोटर है, हमें इनके कनेक्शन कैसे करने हैं, इन्हें कैसे चलाया जाता है, इनकी क्या अंदर से क्या वर्किंग होती है, इसके बारे में इनकी जानकारी दी जाती है दोस्तों। तो इसके जानकारी आपको हमारे अलग वीडियोस में है, उसमें आपको प्रत्येक मोटर्स की अलग अलग जानकारी वहाँ मिल जाएगी, आप प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हो। यह है D C compound motor with starter and switch, दो से दो पॉइंट पाँच किलोवाट और दो सौ बीस वोल्टेज इसकी इनपुट पावर होती है।
ये भी एक प्रैक्टिकल दोस्तों जो हमें करना होता है। इस इसको कंट्रोल पैनल के साथ कैसे जोड़ा जाता है, मोटर्स को कैसे वर्किंग करती है। एवं आज का जो लास्ट का स्लाइड है ये है three phase transformer cell type and oil cooling with among three M kilo volt ampere. जो ये ट्रांसफार्मर देख रहे हो आप, इसके कनेक्शन होते हैं दोस्तों स्टार और डेल्टा टाइप्स के, उसी को इस जॉब रोल के अंदर कवर किया जाता है कि कौन कौन से practicals हैं।
Thank you दोस्तों, धन्यवाद।
तो जब तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आपको प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। एवं और टूल्स के वीडियो में वीडियो देखनी है तो हमारे प्लेलिस्ट में जाइए।